आप सभी का स्वागत है AISP Education में। UP Scholarship स्टेटस दोबारा से अपडेट होने को लेकर सारी बातें बिल्कुल आपको विस्तार से बताने वाले हैं कि अगर अभी आपके बैंक को रिजेक्ट कर दिया गया है या फिर आपके रिजेक्टेड बैंक को लेकर जो भी समस्या बताया गया है, चाहे वो यू I D invalid करके हो, इनएक्टिवेट अकाउंट करके हो, जो भी रीज़न दिया गया होगा, और इसके साथ ही आपके सस्पेक्टेड लिस्ट को लेकर भी सारी बातें करेंगे। यूट्यूब पे, टेलीग्राम पे कई सारे आप लोगों के कमेंट थे जिसको लेकर सारी बातें बिल्कुल हमने विस्तार से पता किया और सारी चीज़ें आपको विस्तार से बताने वाले हैं। और सिर्फ आपको एक काम करना है, ये काम कर लीजिए, उसके बाद से जो आपके स्टेटस हैं वो सुधार हो जाएंगे। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे इस तरीके के जो स्टेटस आपको देखने को मिल रहा है जहाँ पे आपके बैंक को रिजेक्ट कर दिया गया, तो सबसे पहले आप लोग ऑफिशियल नोटिस देखिए जो कि समाज कल्याण विभाग की ओर से ही जारी किया गया। यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो ये लेटेस्ट नोटिस है जो कि 20 फरवरी की डेट में जारी किया गया था। और यहाँ पे कहा गया था कि वित्त वर्ष 2022-23 में जिन छात्र छात्राओं के ऑनलाइन स्टेटस में rejected by bank U I D never enable for D B T या फिर आपके डिसेबल करके इस तरीके की जो समस्या वो देखने को मिल रहा है, तो तत्काल अपने आधार नंबर अपने बैंक खाते में सीडिंग करवा लें, यानी कि आपको अपने बैंक में संपर्क करना है, वहाँ से जाके मैपिंग सीडिंग के वाई सी के काम करवा लेने हैं। लेकिन अभी आप लोग रुकिए, कई सारे लोगों के ये भी कमेंट थे कि आपने मैपिंग सीडिंग के वाई सी करवा लिया लेकिन इसके बावजूद आपको ये देखने को मिल रहा है, तभी आप लोग पूरी बातों को सुन लीजिए, सारी बातें बिल्कुल आपको स्पष्ट तौर पे पता होंगी। तो अगर आपके बैंक में, तो अगर आपके स्टेटस में इस तरीके की समस्या देखने को मिल रहा है कि आपके बैंक को रिजेक्ट कर दिया गया, यानी कि बैंक की तरफ से आपके फॉर्म में रिजेक्टेड कर दिया गया, तो आप अपने बैंक अकाउंट में संपर्क कीजिए, वहाँ पर उनको कहिए कि आपके मैपिंग सीडिंग के वाई सी के काम कर दे और जो स्कॉलरशिप के फॉर्म है उसकी वेरिफिकेशन यहाँ से कर दी जाए। लेकिन अगर कहा जाता है कि आपके अकाउंट का वेरिफिकेशन कर दिया गया है लेकिन उसके बावजूद आपके करंट स्टेटस में इस तरीके से देखने को मिल रहा है, तो आपको एक काम करना है, वो है एक आपको एप्लीकेशन लिखना है और लिखने के बाद से आपको अपने डी डब्ल्यू यानी कि डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिस में ले जाके जमा कर देना है, या तो फिर आप लोग अपने कॉलेज को दीजिए अगर कॉलेज आपकी इसमें मदद करते हैं तो। अगर कॉलेज की ओर से सब जितने भी छात्र छात्राएं जिनकी इस तरीके की समस्या है, बैंक वेरिफिकेशन है लेकिन उसके बावजूद देखने को मिल रहा है, तो फिर वो सभी का एप्लीकेशन ले और सभी के एप्लीकेशन को ले जाके डी डब्ल्यू ऑफिस में दे दे। लेकिन ये कॉलेज करते हैं तो, वरना आप ही को अपने इंडिविजुअल ये जो सारे काम है वो करने होंगे। लेकिन इसके लिए आपको पहले बैंक में संपर्क जरूर करना है। बैंक में संपर्क करने के बाद से ही मैपिंग सीडिंग के वाई सी के काम करवाने हैं, वेरिफिकेशन के काम करवाने हैं, उसके बाद से ही आपके स्टेटस को अपडेट किया जाएगा और तभी आपके जो फॉर्म है वो सही हो पाएंगे। लेकिन आपको डी डब्ल्यू ऑफिस में एप्लीकेशन देना मस्ट है और आपको देना ही होगा, क्योंकि तभी आपकी वेरिफिकेशन के जो काम है वो हो पाएंगे। और इसके साथ ही आपको और ज़्यादा बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कई बार होता है जो कि 2020 से ही इनवैलिड यू I D करके देखने को मिलता है, डिसेबल देखने को मिलता है, लेकिन उसके बावजूद भी जो पैसे हैं वो बैंक खाते में आए हैं, कई बार देखने को मिलता है। लेकिन आपको मैपिंग सीडिंग के वाई सी वाले काम इस बार करवा देना है। और आपकी अगर एक से अधिक अकाउंट हैं तो आपके पैसे जाहिर सी बात है कि इस बारी आधार बेस अकाउंट से ही भेजे जाएंगे। और जिनके भी फॉर्म रिन्यूअल में थे तो आप बैंक वाले में कोई भी ऑप्शन में कुछ भी सुधार नहीं कर सकते थे, यानी जो भी आपकी बैंक के नाम बदले हों, जो आपके एफएससी कोड बदले हों, इस तरह के जो भी चेंजेस थे वो आप नहीं कर सकते। तो इसमें तो ज़ाहिर सी बात है कि आप लोग की कोई भी गलती नहीं है इसमें। तो इसके लिए एक ही काम है, आप लोग एप्लीकेशन दे। ये भी बता दें कि जो सस्पेंडेड लिस्ट की जो लास्ट डेट है वो शायद दो मार्च तक का दिया गया है। तो आज कल में ही अपने कॉलेज में संपर्क करके जो लिस्ट है उसमें अपना नाम देखिए है या नहीं। और बाकी अगर आपके बैंक को रिजेक्ट किया गया तो ये जो काम है वो आपको कर लेना है। बाकी जो भी अपडेट होगा, जो भी जानकारी होगा, वो बिल्कुल सही जानकारी, जो बातें सही होंगी वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और कोई भी सवाल अगर आपका रह गया हो तो अपने सवाल को भी कमेंट कर दें।